श्री क्रेशना राधे राधे सभी को ठोड़ा सा डिस्टुबेंस थोड़ा आपको लगेगा क्योंकि मैं फैन बंद नहीं कर रहे हूं क्योंकि बच्चों का समय है और लेकिन मैं फिर भी आप सब के लिए वीडियो बनाने आई हूं और इस समय पे फैन मैंने ओन किया हुआ ह ठीक है आज हमारी लाडो की छटी बहुत ही अच्छे तरीके से सेलिब्रेट हुई मैं जादा वीडियो नहीं बना पाई आप समझ सकते हैं बहुत सारा काम होता है इस वज़े से साथ ही लेकिन मैंने लाडो के दर्शन जो है आपके लिए क्योंकि हमारी लाडो ने इतनी लीला में ही इतने जादा सुबह हमें बहुत लेट हो गया उस लीला के वज़े से और अभी भी आप सब दर्शन कर रहे हैं और यह जो कॉस्ट्यूम मैं आपको दिखा रही हुना यह देखो हमारी लाडो की यह लहेंगा है हमारी लाडो का जो आज हमारी लाडो ने पहना ह और वाइट गज़रा लाडो का मिला नहीं इसलिए गुलाबो का ही हमने हमको यही यूज करना पड़ा और आज हमारी लाडो जो स्वपन लीला में आई वो इसी ड्रेस में आई थी लाडो को यह इतनी अच्छी लगी कि उसने इतनी सुन्दर से तरीके से आशिरवात दिया क्योंकि आज दो-दो स्वपन लीला हैं हुई जो सेम थी मेरी और सोना की तो मैं एक ही आपको बताऊंगी लेकिन जहां पर सोना ने मुझे छोड़ा है लीला में मैंने वही के दर्शिन प्राप्त किये हैं तो आपको पता चल जाएगा तो क्योंकि दो लीला एक साथ क्योंकि प्राप्त करने जाना है तो सोना कहते हैं हाँ जाएंगे लेकिन रुख जाएए आज न पहले हमारी लाडो की छटी है ना तो हम उसका फंक्शन बनाएंगे तो वह कहने लगे हाँ ठीक है तो लाडो का ये लहंगा होता है साथ में सोना जो है एक गजरा लाके रख में बताता है लेकिन मैं बता रही हूं तो सुना के तीए की ठीक है आप जो है यहीं पर हम लोग घजरा रखते हैं हम लोग निकलते हैं कि लाडली नहा कराएगी और नहाने के बाद वो ये गजरा खुद पहन लेगी अब तो लाडो बड़ी हो गई है और सोना और पिहारी जी जो है चले जाते हैं तभी ये लोग अपने आपको यमुना मतलब जाते हैं नीचे जो है गाड़ी खड़ी हुई है गाड़ी में बैठत पहुँ दो सोनाʃ चलो बैटो तो टबी सा पढ़ता है जंगल पते हैं जैसे ही एंटर करते हैं えलते हैं जैसे करने ही खिलने चारस चिया महीब हुए है के स्टरीट ळीना आई कि अघर तो बहुत जादा आए और वहांसे कोईना मतलब आपने देखा होगा जिसे डोलिया टाइप की निकलती है तो उसको वो निकल रही है वहाँ पर जब मैयाओं की निकलती है तो डोली में बैठी होती है मैया और लेकर जा रहे होते हैं सवारी टाइप की इस तरह की जो है वहाँ पर वो निकल रही है मतलब मातारानी की प इन गया हो एपने हैं अ कुछ सब्सक्राइब करने हैं। मुझे ब我們的 लड़की भाई मुज़े वही क्लोना चाहिए। ऐसके कुर्टे ओर्टे हैं चैए प्रेश कहें लिड़की आने जिना आको पास बेष्मार मों भूरा संद्रेटा है जा कि पता इसके पास भूमार मैंटुए ख pike ये उहें, भूर मोर सोछी करें या मैं वह जरू का आंसके बहुता समय को पम संद्रीफेश हमा है मतलब सिर्फ एशारह करती हूं मैं कहते हूं है मैं तुम anal जानती हूं तो वह कहते है अच्छा कही खिलोना किस से बना है तो बास से बनाया हुँ है और मैंने जो वяж़फूसा पहनी है वो मीरा भाई टाइप की पहनी हुई है मेरे चंदन की दो लगा, मैंने जो टीका लगाया है, वो वैशनर टीका लगाया हुआ है, गले में मेरे दो तुलसी की कंठी हैं, मतलब बड़ी वाली मालाय पहनी हैं, कंठी के साथ में, पीले वस्त्र धारण किये हुए हैं, और मैं जो बजा रही हूँ, वो भी वीड़ा है जो मीरवाय जी बजाते हैं जो बाज की होती हैं औछ उसको और पीछे एक थैली, बीटंगि हुए है, इस तरह की मेरी वेशबूसा है, तो सोना कहती है, आप मुझे ना, मतलब अपनी अपनी से लग रही है वो इतनी तो और सामने से बहुत अच्छे होते हैं और पीछे से गोबर लगाते हैं, तो ये बात क्या मैं संक्षित मैं आपको आगे बताऊंगी लेकिन तुम परिशान मत हो मैं साथ हूँ ना मैं चलता हूँ चलो मेरे साथ यहां मेरी सक्षी है और वो तुमको जो है लगा देगी मतलब निलाने के लिए तुमको कपड़े भी दे देगी और तुम अच्छे से देवस्तर पहन लेना तो सोना को प्रभू वहां ले जाते हैं और वहां पर हो जाती है और वहां पर सनान करती है और सनान करके वहां से निकल आती है निकलने के बाद में बाहर जैसे ही निकलती है तो वह क्या देखती है कि मैं फिर्व से वही वीना वीना क्या मैं नाम लू क्या क्यों मेरे पीछे आरही हो मुझे किठनैब करना चाहती हो क्या बताओ क्यों मेरे पीछे आरही हो तो मैं सर्फ मुस्कुराती हूं और अटाटी लेकर आ जाते हैं क्यों कि गडे नहीं चलाते हैं यह ऑठोल्य widget मुझे अटीन अपίας और वो कहते नहीं ये तुमारी सक्षी है ये तुमारी सक्षी है तुम उनसे डरो नहीं तो वो फिर बोलती अच्छा आप मेरी सक्षी हो बोले हाँ तो बहारी जी कहते इनको भी तुम अपने साथ ले लो तो सोना कहती है क्या बहारी जी अब आप इनको भी साथ ले लो अगर इनको साथ ले लूँगी तो ये गाड़ी भर जाएगी मेरा तो पूरा घर भर जाएगा मैं आप तो किसी को भी लोगे और गाड़ी में बिठा लोगे ऐसे नहीं बिठाएंगे किसी को भी तो बिहारी जी कहते अच्छा लेकिन तभी वो कहते लेकिन ये तुमारी सखी है तो तुम बहुत चालाग हो और तुम चालाग हो इसलिए तुम्हें बिहारी जी मिले हैं क्योंकि बिहारी जी भी चालाग है और चालाग को ही चालाग मिलते हो तुम बहुत चालाग बनती हो तुम जो है सही रास्ते की जगत दूसरे रास्ते पर खुद चली जाती हो और दूसरो राधा जी के पास ही रहते हैं हम भोले भक्त हैं इसलिए राधा जी के पास रहते हैं और तुम चालाक हो इसलिए तुम बहारी जी को बहारी जी के पास हो और ये बात बोलते हो तो सोना कहती है नहीं ऐसा नहीं है तो बोले कि तुम जाओ और चली जाओ तो सोना कहती है नहीं नहीं ऐसा करती हो तुम यहीं मिलना ठीक है मैं लोटते वक्त तुमको ले लूँगी और मैं वीना बजाते हुए मैं वहीं रुप जाती हो और इशारा करते हो और सोना आगे निकल जाती है तभी यमना नदी के तीर पर पहुंच जाते हैं किनारे पर प पब तक बाद लाड़ी बी आ जाएंगी तो तो सोना जाती है और इसने आप ऐब बाद यह सोन से करें वहां और पहारी जी उत्तरसा की ध कर आघली तो खुलala की दखि के पर तुम्हें की आवाज आती है चन जैसे ही वो नौका में बैठ जाती है यानि राधारानी जो है नौका में बैठ जाती है और वो भी बिहारी जी की तरह उत्तर दिशा में दोनों का हाफ फेस जो है इस तरीके से वो बैठे हुए है नौका में और सोना जो है सामने फ्रंट पे बैठी हु लाटली तो आई नहीं, यह तो मय्या अ गई, पर, मय्या कितनी सुदर है, तो काना जी कहते हैं, अच्छा, बहुत सुंदर है, तो तारीफ करो, तो बहुत करों, उन्हों तो घुमगट लगा रहा है, बस मय्या की नत दिख रही है, और मैया के नत कितनी सुंदर है और सोना तारीफ करना शुरू कर देती है कि मैया तुमारी नत कितनी सुंदर है मैया तुमारे होट कितने सुंदर है मैया तुमारा तिल कितने सुंदर है मैया तुमारे जुमके कितने सुंदर है मया तुम्हारे लंबे केश कितने सुंदर है उन केशों पे च्टीला लगा है वह कितने सुंदर है मतलब सोना को जो जो दिख रहा है सोना उसकी तरीफ कर रही है तभी मया धीरे से ल funktioniert अपन पैर आगे की तरफ निकालती है तो सोना को लाड़ो का मतलब मैया का पैर दिखता है तो सोना कहती है मैया तुम्हारे नख कितने सुन्दर है मैं सो जनम लू तुम्हारे नखों के लिए इस तरह से तारीफ करते तो भी भी हारी जी कहते है बस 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 बहुत हो गई तारीफ अब चलो अब तुम मतलब नौका चलाओ का आईे तो बिहारी जी कहते हैं आच्छा ये बताओ तुम 2019 में मुझसे पहली बार मिलने आई ओटीय। तो सोफ रोनी लगती है और फिर कहते हैं आप मुझे याद रहने लगते हैं और फिर कि यूद रहने लगते हो तो प्रभु कहते हैं, यह सब मेरी माया है, मुझे कितना याद करवाना है, और कितना याद नहीं करवाना है, और मैं सब जानता हूँ, और तुमने मुझे क्या कहा था, तुमने कहा था, कि कैसे भगवान है यह, कैसे देखते हैं यह, भगवान क्या ऐसे होते हैं, तो सोना कह तो सोना बोली हाँ फिर 2019 में मैं दिव्या के पास ही आके रहने लगी बोले वो मैंने ही किया था तो सोना कहती है अच्छा वो आप नहीं किया था बोले हाँ इसलिए तो कि मैंने तुम्हें उसी दिन जो है जान लिया था और मैं ये जानता हूँ कि तुम मेरी तरह ही बहुत शरारती हो तो बोले हाँ अच्छा आपको ये भी पता है बोले मुझे आप तुम्हारे बारे में सब पता है कि तुम बहुत शैतानी करती हो और सब जुट भी बोलती हो तो सोना बोलती हाँ आपको कैसे पता कहे रहे मैंने तुम्हारा सारा बाय उड़ाटा निकाला है बोले क्या बोला बश्वन में तुमा लू चुराय था ना तुमने तो हसोना बोली हाँ आपको कैसे पता बोला सब को सताती थी थी ना बोले हाँ आपको कैसे पता बोला मुझे सब पता है तो बोले कि और आज तुम जो है हर बार जो है ये बोलती हो कि मुझे ये काम दो, मुझे पैसे दो वो तुमको मिलता तो है तो वो कहने लेगी कहां मिलता है बोला कि जो तुमको मिलता है न वो सभी मेरी अद्रश्य सेवा है मैं अद्रश्य होकर सब देता हूँ पैसो का क्या करोगी तो तब ही सोना बोलती है भगवान अगर पैसे बहुत होंगे लेकिन तुम्हें आगे खूब मिलेगा तो सोना कहती है तब तो मैं बुड़ी हो जाओंगी तो मैं कैसे मतलब जोला उठाऊंगी पैसो का तो बिहारी जी कहते है ये भगवान तो सोना कहती है देखा आपको भी भगवान याद आए ना तो प्रभू हसते है और कहते है मैं ही भगवान हूँ तो सोना कहती है अच्छा लेकिन आप तो Krishna जैसे नहीं दिखते हो, Krishna ही तो Bhagavan है, तो बोले अच्छा, लेकिन मैं ही हूँ, इस तरीके से, सोना उनसे बात करती है, और तब प्रभू कहते है, तो सोना कहते है, लेकिन आप मुझे भूला क्यों देते हो सब, तो प्रभू कहते है, कि जितना मुझे याद रखवा मुझे खुमा गोuste, को आपने हैं भाउन को सब्सक्राव करना मोगता है, पर प्रभु कहते हैं, सबूँने को सब्सक्राओं से और मुले सब्सक्राइब और सब्सक्राइब गोड़ा करेकर बनाना है, तो बोले हां मैं वहां तुम्हें छोड़ दूँगा तो फिर प्रभु कहते हैं तुम जानते हो तुम्हारी जो सखी है उन पर राधारानी का हात है और मैं तुम से प्रसंन हूँ तो बोले इसलिए मैं तुमको दिखता हूँ तो वो बोले अच्छा ये बात है बोले हाँ यही बात है इसलिए तो राधारानी सबसे पहले बरसाने बुलाती है तुम सबको और फिर उसके बाद तुम सबरंदा बनाते हो तो सोना बोलती है अच्छा ऐसा है मतलब सोना एक बच्चे के भांती है उनसे हर चीज का जवाब मांगती रहती है और तुम जो काम करती हो जो वस्तर बनाती हो बोले हाँ तो उन सब का दाम तुम मुझसे मांगती भी हो तो सोना बोलती है और क्या बोलू तो बोला तभी तो वो तुमको मिलता है ना क्या करना है जितने की तुमें जरूरत होती है मैं तुमको देता हूँ ना तो वो के नहीं हाँ दिवया भी यही बोलती है कि कर्म करो तो उसका फल मिलता है भी प्रभू देते है तो प्रभू कहत होते हैं कि हम बड़ी है यह जहां उच्पों को खते हैं इसी मार्था कोंट आप होती है ना उनकों भूरा जो है एक सब्सक्रीन है प्रबू गुम को आफना तो प्रभूं जो है मतलब ऊपरust तरफ लगते हैं सीड़ियों की तरह ऊपर की तरफ चड़ने लगते आसमान की तरफ तभी सोना केती है अरे आप तो बड़े मतलब भी हो मुझे यहीं छोड़ कर जाने लगे मुझे घर भी जाना है तभी लेकिन सोना का ध्यान इस बात पर नहीं होता कि प्रभू और लाडो क्या कर होते हैं सोना बारबर के लड़ो यह न हमारी लाडो पेनेगी लहुझा मुझे दे देना क्यूंकि कल हम उसको पिंजाना है कल उसकी छटी है तो मैया हसती है घुंगती लगा होता है मैया का तभी वहाँ जाकर बिहारी जी कृषणे रूप में टेरी टांक करकर बासुरी ब दिमाग में तो एक ही चीज़ चल रहा है मुझे घर छोड़ो कि लाड़ो की छटी मना नहीं है तब ही वो आशिरवाते तो सोना कहती है अच्छा ये मुझे दर्शन दे रहे हैं शायद और वो नमश्कार करती है तब ही प्रभू से कहती है प्रभू मुझे घर जाना है तो व इक भक्त ने मुझे बरसाने से उठने के बाद ये लीला सुनी लीला सुनने के बाद मैंने कहा ठीक है मैं और काम कर लेती हूं लीला बाद में बताओंगी क्योंकि बिटिया कि छटी है बहुत सारा काम करना था मुझे क्योंकि सोना ने जो इस स्वपन में मुझे छोड़ दिया था बरसाने में जहां पर मैं यह मतलब बजा रही हूं जो बजाने की है वहीं से आगे का स्वपन मैंने देखा था कि वहां पर मुझे चपन भोग के दर्शन मिले पंडिजी मिले और बहुत सारी चीजें मतलब प्रभू ने आशिरवाद दिया लेकिन अलग रूप में तो यह सारी स्वपन थे दो स्वपन एक साथ नहीं हो सकते इसलिए मैंने का यह जादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे संदेश इसमें है प्रभू के तब होता क्या है कि सोना जब यह बताती है तो जब मैं सुबह फोन उठाती हूं तो मैं अपना वर्टसप देखती हू उन्होंने मतलब मिरको एक वीडियो डाला था मैं वैसे वीडियो देख नहीं पाती हूं मिर पास समय भी नहीं होता उन्होंने देखा मैंने का पता नहीं वीडियो आया देखती हूं जैसे ही मैंने देखा तो उसमें एक नौका विहार देखा रखा था और वो बरसाने का स और कल मतलब ऐसे ही आक्स में मतलब आसक में क्या बोलते हो उसको अक्समात सौरी अक्समात जो है एक नौका विहार जो है कल आयोजित की गई थी राधा कुंड में और यह उसी का सीन है और उसी को आज प्रभू ने लिला के रूप में दिखाया था स्वप्न में मैं अचंबि जो भोग उन्होंने मुझे दिखाय थे उसी प्याधारित मैंने भी भोग बनाए तो आज मतलब हमा मतलब बहुत धन्य समझते हम अपने आपको कि प्रभू ने वही लिला आज सोना को बताए साथ मैं उन्होंने बहुत से संदेशों को दिया और वो संदेश इस प्रकार है शुरुआत से हम शुरू करते हैं जहां पर सोना देखती है कि एक मैं हूँ मैं वहाँ पर उसके सखी के रूप में हूँ जो भीड़ा बजा रही है ये क्या भूलते है मैं नाम ही भूल जाती हूँ उसका और वहाँ पर एक बच्चा आता है और उसके पीछे गोबर लगा देता है ये उन लोगों के लिए प्रभू ने कहा है कि दुनिया में ऐसे ही लोग हैं जो आपके मुख के सामने कुछ और कहते हैं और पीछे और कुछ कहते हैं और ऐसे लोगों की चिंता नहीं करनी है जब प्रभू आपके साथ है अगर प्रभू आपके साथ है तो कोई कि इतना भी कीचड तुम पर डाले, गोबर डाले, उसको धो दो और उसको धोने का काम भी कौन करवाएगा, स्वेम प्रभू करवा देंगे, ऐसे लोगों पर ध्यान केंदृत मत करो, चाहे वो आपके फॉलोवर्स हो सकते हैं, वो आपके घर के मेंबर्स हो सकते हैं, आपके जीवन में सब पे लगता गया, हर संत पे, सब किसी पे, अब आते हम दूसरी जगह पे, जहां पर सोना कहती है, कि क्या प्रभू, आप सब को गाड़ी में भर लोगे क्या, प्रभू ने कहा न, अपनी सखी को गाड़ी में बिठाओ, हमारे साथ लेके जाएंगे, सोना ने म कोई लेकर भी जाना चाहता है, तो बहुत से लोग उनको लेकर जाने के लिए मना कर देते हैं, कि ऐसा मत करो, तुम दूब जाओगे, तुम को प्रभू मिल रहे तो तुम प्राप्त कर लो, दूसरों को प्राप्त मत होने दो प्रभू को, आप समझ गए इस लीला से, कितना सुन्दर संदेश दिया प्रभू ने, यहाँ पर सोना ने मना किया गाड़ी भर जाएगी प्रभू मत लेकर जाओ, फिर मैंने वहाँ पर क्या बोला, कि तुम बहुत चालाक हो, चालाक हो, इसलिए प्रभू को पाली हो, तुमको क्या लगता है बहारी जी को हम नहीं से सीखो, भले ही आप भोले हो, आपको कुछ नहीं आता है, लेकिन प्रभू से सच्चा प्रेम करना तो आता है ना, भोलापन है तो क्या हुआ, यह सब चीजे नहीं आती, साथ सजावट ये वो फलाना, मन के भाव तो सुद्ध रख सकते हो ना, क्यों नहीं पा सकते बहार करें, तीक है, आगे चलके क्या होता है, कि प्रभू कहते है कि मुझ पर राधारानी का, वो हमारा एक परसनल की प्रभू ने हमें आशिरवाद दिया, कि मुझ पर राधारानी का हाथ है, सोनप बिहारी जी का, यह जो भी है, आप इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए, आ आप सब पर भी है, और उनका एक संदेश और है कि जो राधारानी के भक्त होते हैं, वो बहुत सरल होते हैं, बहुत सीधे होते हैं, वो बरसाने में ही रह जाते हैं, जो थोड़ा यह, उनका कहने का मतलब है, प्रभू को पाने के लिए थोड़ा नटखट पन सहना पड़त तो उनको पाना बहुत आसान है, बहुत सरलता से आप पा सकते हैं, आपको यही करना है, आपको समझ आया है, उसके आगे कहा जाते हैं, उसके आगे चले जाते हैं नौका विहार में, नौका विहार में प्रभू क्या बताते हैं, कि प्रभू कैसे सोना को प्राप्त हुए, क् प्रभू आप काले रंगे दिखते हो, आपकी आखे बड़ी अजीब हैं, आप समझ रहे हो, उसने प्रभू को विग्रह नहीं समझा, इसलिए प्रभू, क्योंकि हम लोग गलती कहां करते हैं, हम अपने घर में विग्रह लेकर आगए, और हम विग्रह को विग्रह ही मान रहे हम सोची नहीं रहे कि ये इश्वर साक्षात बैठे, आप समझ जाएए, ये सिक्षाए हैं, हमको ये समझना है कि जो विग्रह आपके घर में वो विग्रह नहीं है, विग्रह भी भूल जाएए, अब सीदे से बोलेए, ये साक्षात राधारानी है, ये जो आपको देख र विग्रह ही दिखेंगी, उनको कभी साक्षात दर्शन नहीं मिल सकते, ये विग्रह नहीं है, हम प्रभू को जब मन में वास लेते हैं, हम उनको ये समझें कि अच्छा बुरा घर में हम जो कर रहे हैं ना, गाली गलोच, गलत कर्म, प्रभू सब देख रहे हैं, आप सोना को कि तुमको अच्छी चीजे बड़ो से सीखनी चाहिए, तो इसका मतलब अगर कोई अच्छा बात आपको बता रहा है, तो वो चीजे सीखनी चाहिए, आप समझ गए, ये सारे, ये सारी चीजे, लास्ट में प्रभू ने दर्शन दिये, प्रभू ने किस प्रकार द आप सबको बहुत बहुत प्रभु को धन्यवाद देना चाहिए, सब कृतार्थ होने चाहिए, सबको इतना जादा खुशी होनी चाहिए, आप अपनी दिल की, अपने मन की हर चीज को भुला दीजिए, आप प्रभु को पाना चाहरे, रास्ता आपको मिल गया है, और रास्ता यही है हर चीज को सत्य मान लो नहीं मान रहे हो प्रभु प्राप्त नहीं कर पाओगे गोबर लगाने वालों को साइड कर दो क्योंकि गोबर है वो बह जाएगा धुल जाएगा और उसको धुलने का काम स्वेम प्रभु कर देंगे तो परिशान होने की आवशकता नहीं है प सरल स्वभाव भक्तों को जो इस तरह का मन भाव बना लेते हैं प्रभु ने क्या कहा कर्म करना बहुत जरूरी है आप जो भी काम करते हैं सिंगिंग करते हैं डांसिंग करते हैं जो करते हैं करो